हेलो दोस्तो सबको प्यारी सी गुड मॉर्निंग नाय ब्लॉग में स्वागत है और आप देख रहे रंजीत यादव ब्लॉग्स जो हम लोग अभी अगर तल्ला गए हुए थे तो अगर तल्ला से गाड़ी खाली करने के बाद जो हम लोग आए तो वेदर काफी खराफ वेद कि रख से अगरे तो हमोग दोस्तो वेदर खराप के कारण रात में रुख गयते हैं जो मेरे अगले ब्लोग में देखी होंगे एक होटल में रू गय थे जाड़ी जाम बहुत ज्यादा जाम हो गया था इसलिए हम लोग रूख गया फिर सुबह-सुबह निकले तो यह दर च्राहले चाला ने हो ङए लोगे दर ऐगाला कि विल्टेर थक्ति रहे हैं टी माधियार थोड़ा थे हीरा कि तो एक यह पका हम मारत तो इसे के लिए दोस्तों हम लोग राज में रूप गया दर्कारे जाना अब उपर से चढ़ाई उतार चढ़ाई उतार दांते पाहड में लॉंग सिलॉंग जो है कितना रस्ता खराब है और चढ़ाई ही है तो यह रस्ता देखकर देखकर ही आपको अन्जाज़ा लग दिय सब्सक्राइब था ग्रीत कर दोस्तों हम लोग जो पाहाड में फंस गिये था है तो आम लोग खाना नहीं मिला था पानी झाला विल दोस्ते ना बूंग लोग को खाना नहीं मिला गैसा में थे तेर यह बाराच चक्का एक गाड़ी के लिए पूरा रस्ता जामीं दर तिन भी सिंफ हम दोस्तों गाड़ी में कुछ रखते तब और हमके गाड़ी में पुछ ने था खाने पीने का समान अब अपना गाड़ी में बिस्कृट इसकीट भी रखते हैं कम से कम एक दिन खाना ने भी मिलेगा तो चलेगा बिस्कृट पानी रखते हैं पानी भी ने खाना भी ने था तो लाश में फिर हम लोग तो पड़े आपका 10-11 गाड़ी वहां बना इसके बाद फिर हम लोग गाएं होटल में खाना ना खाएं वहीं फिर सोगाएं इसका बाद सुबा उठें उठने का बाद अपना गवाटी जाने का सफर में निकल चुक हैं तबी वहां से निकलने का बाद दोस्तों गवाटी दूसरा दिन हम लोगा गाड़ी लोड हुआ वहां से अलीपूर दुआर के लिए तो अलीपूर दुआर के लिए वहां सुप्रीम से लोड हुआ था और उसके बाद दोस्तों हम लोग सुप्रीम से लोड करके फिर वहां से आपका 3500 किलोमेटर अलीपूर दुआर के लिए फिर वहाँ पर गाड़ी खाली करने के बाद दोस्तों सिलीगुरी आने के बाद फिर वहाँ पर गाड़ी उसी दिन अमछों का गाड़ी लोड व गया उसके आपका रानी गंज के लिए जो आम लोग अगर दुर्गापूर में पड़ता है तो वहाँ आम लोग रानी गंज में अब गाड़ी खाली तेके हो गया अभी होगा हुआ नहीं अभी कि कबना यही है है फीर उप आप इस एव रस्ता है यह रस्ता जो बहूंट डेंजर रस्ता है यहाँ पे जो गाड़ी चला लिया गाले अरासाम में जो गाड़ी चला लिए अब सब जगा गाड़ी चला ले गई देखे कितना खतनाक टर्णिंग है तो अभी हम लोग सिलोंग बाइपास रोड में है जो अभी यह टर्निंग है जो बहुत डेंजर टर्निंग है इज़ा तब यहां से गवाटी 100 किलो मिटर है स्विरा य संस्कों फूड़ा इसलम पाहर का लीज में देखिए अ यह गाड़ी फूरा है जगा चड़ाईये बहुत चड़ाईये इदर गाड़ी है यह वाला हुआ ना वाइट कलर का इदर आपको पहार देखाते थोड़ा विए पहार पहार देख सकते कितना टाउन में में पाहर बहुत डाउन है इधर दोस्तों पाहर सब चलिए दोस्तों अब आपको यहां सब गारी स्टार्ट करके अबले चलते हैं जो आपका जो आपका बहुत दूर था अगर तल्ला जो आपका बहुत दूर था अगर तल्ला हम लोग गहते हैं बहुत खतरनाक रोड़ा तो अभल दोस्तों हम लोग यही पे खाणा उना खाएंगे यह होटल एक पंजाबी होटल तो यहां ही पर खाना ना खाएंगे और यहां ही पर आना है फिर सुबह सुबह पांज वजे उठकर अपना वार्टी जो वार्टी पुरा पाल करने के बाद महां पर जाना है कंपनी में गाड़ी लोट करने के लिए यहां दोस्तो जो पहाड है यह जो हम लोग का रस्ता है रस्ता कैसे बना है यह रस्ता बना है पहाड का पीचे बीच को काट के पहाड को काट कर यह सब रस्ता बना है जो यह सब रस्ता जो खटनाक रस्ता है बहुत खटनाक इस सब देखे इस सब पहाड को काट काट कर रस्त पनाया गया है यह देखे, यह सब पार्की नहिया साइड साइड में गाड़ी लगा सकते हैं, कोई दुक्कत नहीं है यह केला गाज बहु जादा है यह ललेगा हुआ जा मुझा लुट देखा कि खेला मुझा बना देलाई पिया महाट ठीग हुआ ही आर्टों साथ। मियाम जब दखाद या किना? एक सुम मलाइकिल एक सुम एक सुल का मैन अमनियत तिने दिश्मक्त किलो बाद बाराों वादर तारीं लाएकर लाएकर लूख अालएकर लाएकर लाएकर दोस्तों खाना देखें कि अगला खदरनाग खाना करें है अधि दोस्तों खूंचिया बजार पार करके एक होटल है जाले हम लोग खाना खा रहे हैं नहीं पर यह अधिकतर हम लो बराबर रुचते हैं नहीं पर खाना खाते हैं और हम अमेरा कुता वला हल हो गया तिन दी दिन आये नहीं है इंजे उबल बेर